हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। तो मित्रों, आज मैं बात करूंगा एडेड हाई स्कूल भर्ती के बारे में। जी हाँ, एक दो हज़ार दो हज़ार नहीं, टोटल चार हज़ार भर्तियाँ हैं जिस पे हम लोग बातचीत करेंगे। अब बात करेंगे इस चार हज़ार भर्ती में है क्या, तो ये एडेड हाई स्कूल की भर्ती है, जूनियर एडेड हाई स्कूल जो होंगे उनकी भर्ती। अब इम्पोर्टेंट बात ये है, इसमें चार हज़ार पद हैं। तो सबसे ज़्यादा मेरे पास क्यूरी क्या आ रही थी कि सर इसमें अप्लाई कौन कर सकता है। सबसे पहला बात जो आई है सबसे ज़्यादा मेरे पास क्वेश्चन कि अप्लाई कौन कर सकता है। हालांकि मॉर्निंग सेशन के आज वीडियो में मैंने इसके बारे में बताया है, लेकिन आप लोगों के ढेर सारे कमेंट्स थे तो उसको लेकर मैंने अलग से इस वीडियो बनाने का सोचा है। और I hope आप सभी इससे बहुत कुछ आपको जानकारी होगी एडेड हाई स्कूल के बारे में। इसमें गुणांक कैसे बनेगा इस पर भी आप लोगों से मैं चर्चा करूंगा। और ये नोटिफिकेशन देखिए आउट हो चुका और यहाँ पे सबका चयन की बात की गई है। और इसमें बीएड, हालांकि बीएड तो एलिजिबल है ही, तो सबसे ज़्यादा प्रश्न फिर इसके बाद आए कि सर क्या बीटीसी या डीएलएड वाले सबसे ज़्यादा पूछे कि सर क्या हम लोग भी एलिजिबल हैं इसमें, तो इस पर भी चर्चा हम लोग करेंगे। आयु सीमा क्या है, छूट किसको मिलेगी और कौन-कौन से प्रावधानों के अंतर्गत छूट मिलेगी, तो सारे नोटिफिकेशन में चर्चा कर लेते हैं, ठीक है ना। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि टीटी भी जरूरी इसमें मेंशन कराया गया है। तो चलिए एक एक पॉइंट को नोटिफाई करते हैं, समझते हैं। और एक बात याद रखिए, इसकी तैयारी बहुत अच्छे से आप लोगों को करनी है और कोशिश करूंगा कि आप लोगों को इसकी तैयारी जल्द से जल्द मैं शुरू करा दूं इस चैनल पर। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे रेड कलर का बटन होगा। बाकी वीडियो को खूब शेयर करिएगा, ठीक है ना, ताकि मैक्सिमम लोग एकजुट हो जाएं, तो तैयारी हम लोग शुरू करा देंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले न्यूज़पेपर से मैं चीज़ें दिखाऊंगा, फिर जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है उस पर चर्चा करूंगा, है ना। तो न्यूज़पेपर में मॉर्निंग में ही मैंने आप लोगों को इसमें बता दिया है कि एडेड स्कूल में चार हज़ार शिक्षकों की भर्ती जल्द होने वाली है, ठीक है। और इसको लेकर आपके उच्च न्यायालय में विचाराधीन आपकी नियुक्तियाँ जो पिछली वाली हैं, तो टोटल प्रदेश में टोटल जो हैं तीन हज़ार उनचास एडेड Junior high school हैं, जहाँ पर लगभग चार हज़ार पद खाली हैं। और चार हज़ार किसके पद हैं? सहायक शिक्षकों के और प्रधानाध्यापकों के, ठीक है ना। अब इसके लिए आपके प्रस्ताव भेजा गया है, जो प्रस्ताव है उसको मैं आपको बता देता हूँ कि इसके लिए बेसिक शिक्षा निदेशालय ने राज्य सरकार को परीक्षा कराने के लिए आपके भेज दिया। अब जैसा आप सभी को पता था कि पहले क्या होता था एडेड हाई स्कूलों में कि वहाँ पे जो बीएसए होते थे उनके तहत ही ये भर्तियाँ हो जाती थी। पीएसए क्या करते थे, अपने हिसाब से भ्रष्टाचारिता का जो कार्यक्रम था उसको लागू कर लेते थे, पैसे ले लेते थे, भाई भतीजावाद वाला प्रक्रिया यहाँ पे अपना लेते थे। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं इस पर प्रश्न चिन्ह लगा। तत्काल रूप से इस भर्तियों को, भर्ती चल रही थी, भर्तियों को तत्काल सरकार ने रोक लगा दी है, क्योंकि भ्रष्टाचारिता को लेकर ढेर सारी बातें सम-, समक्ष आ रही थी। अब बात कर लेते हैं नोटिफिकेशन क्या आउट हुआ है, क्या प्रस्ताव भेजा गया, पहले उसको देख लेते हैं।
तो ये है आपका देखिए लेटर। मॉर्निंग में मैंने इसको दिखाया लेकिन इस पर मैंने चर्चा नहीं की, क्यों? क्योंकि ये वीडियो बनाना था आप लोगों के लिए। तो प्रेषक हैं शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ, सेवा में अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा उत्तर प्रदेश, अनुभाग तीन। यहाँ पे विषय पहले आप लोग देख लीजिए, ठीक है ना, डेट देख लीजिए नौ दिसंबर 2019 की है। विषय है अशासकीय यानी एडेड सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में आपके सहायक सहायक अध्यापक एवं प्रधानाध्यापकों के पद पर चयन हेतु लिखित परीक्षा आयोजित किए जाने के लिए आपके प्राधिकारी नामित किए जाने के संबंध में। अब देखिए यहाँ पे चयन परीक्षा होगी, ये सबको पता है कि लिखित परीक्षा के आधार पर ही भर्तियाँ होंगी। तो क्या टोटली बस लिखित परीक्षा के आधार पर होगी, इसके बारे में अभी बाद में अभी इसी वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सिर्फ और सिर्फ लिखित परीक्षा के आधार पर भर्ती प्रक्रिया नहीं होगी, इस चीज़ को समझ लीजिए। भर्ती परीक्षा में लिखित परीक्षा का एक प्रतिशत होगा, कुछ पैमाना, और कुछ पैमाना आपके एकेडमिक होंगे, एकेडमिक गुणांक उस पर निर्धारित किए जाएंगे। तो पहले इसको देख लेते हैं, जिसमें लिखा है महोदय उपयुक्त के संबंध में अवगत कराना है कि अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापक एवं प्रधानाध्यापक के पदों पर चयन की कार्रवाई उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त basic school junior high school अध्यापकों की भर्ती और सेवा की शर्तें नियमावली उन्नीस सौ अठहत्तर के अधीन की जाती हैं, जिसमें शासन की अधिसूचना संख्या आपकी मेंशन है दो हज़ार एक दिनांक चार दिसंबर दो हज़ार उन्नीस द्वारा संशोधन करते हुए चयन की कार्रवाई प्रक्रिया में बदलाव किया गया है, जिसके अंतर्गत अब चयन हेतु आपके प्रवेश स्तर पर लिखित परीक्षा, आपके प्रदेश स्तर पर लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी और उक्त नियमावली की धारा दस एक ख में निम्नवत प्रावधान किए जा गए हैं। प्रावधान क्या है कि अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल के प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक के प्रत्येक भर्ती के पूर्व एक भर्ती परीक्षा आयोजित की जाएगी और भर्ती परीक्षा राज्य स्तर सरकार द्वारा विहित प्राधिकारी द्वारा आयोजित की जाएगी। तो उपयुक्त प्राविधान के अलावा आलोक में अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल में सहायक अध्यापक एवं प्रधानाध्यापक के पदों पर चयन हेतु लिखित परीक्षा राज्य सरकार द्वारा विहित प्राधिकारी के माध्यम से आयोजित किए जाने के उल्लेख आपको किया गया है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात आप लोगों के लिए है कि सूचना अनुसार जो प्राप्त हुआ है वो टोटल चार हज़ार पद हैं, जिसमें रिक्त हैं, जो जिसमें रिक्त पदों पर चयन हेतु अनुमति आपकी प्रदान किए जाने हेतु प्रकरण माननीय उच्च न्यायालय के में विचाराधीन है और इसमें माननीय न्यायालय द्वारा सुनवाई की जा रही है। इस क्रम में अनेक अवमानना याचिकाएं भी सुने सुनवाई हेतु सूचीबद्ध हैं, जिसमें व्यक्तिगत उपस्थिति निर्धारित है। तो ये आपकी लेटर है, नोटिफिकेशन है जो आप लोगों को मुझे दिखानी थी। अब बात करते हैं कि किस तरीके से, पहले प्रश्न है कि कौन-कौन एलिजिबल है, क्या बस बीएड एलिजिबल है या बीटीसी और डीएलएड वाले भी एलिजिबल हैं, तो इस पर पहले चर्चा कर लेते हैं।
तो इस पेपर से आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। देखिए, सबसे पहले जो प्रश्न आता है कि कौन इसके लिए एलिजिबल है कौन नहीं है, तो उसको लिए मैं बता दूं आप लोगों को। देखिए, यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपकी मेंशन है कि इस भर्ती प्रक्रिया के साथ आपके बीएड, बीटीसी या आपके डीएलएड की डिग्री और टीईटी होगी। यानी कि जो बीएड के कैंडिडेट हैं वो तो एलिजिबल हैं ही, इसके अलावा बीटीसी, ध्यानपूर्वक सुन लीजिएगा क्योंकि सबसे क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बीटीसी और डीएलएड वाले ने किया है, तो बीटीसी और डीएलएड वाले कैंडिडेट भी इसके लिए एलिजिबल हैं, ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है। तो अब आपको पैनिक होने की आवश्यकता नहीं, आप भी इसके लिए एलिजिबल हैं। अब आते हैं प्रक्रिया के ऊपर कि क्या-क्या प्रक्रिया इसके अंतर्गत आती है। अब दूसरा प्रश्न है कि टीटी भी इसमें एलिजिबल कर दिया गया है सर। जी बिल्कुल, टीटी होगी और आयु सीमा आपकी 21 से 40 वर्ष निर्धारित की गई है। किसके लिए 21 से 40 वर्ष किसके लिए निर्धारित की गई है? सहायक अध्यापक के लिए। याद रखिएगा, सहायक अध्यापक के लिए 21 से 40 वर्ष आपकी न्यूनतम सीमा आयु सीमा रखी गई है। और आपके जो प्रधानाध्यापक होंगे उनके लिए न्यूनतम आयु सीमा 30 वर्ष निर्धारित की गई है। 30 वर्ष न्यूनतम आयु सीमा और कम से कम 5 वर्षों का अनुभव होना चाहिए उनके पास। किसी सहायता आपके Junior high school में उनका अनुभव कम से कम 5 वर्ष का अनिवार्य होगा। तो ये दो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया प्रधानाध्यापक के लिए बन गया है। अब बात करते हैं कि आपके सहायक अध्यापक के लिए और क्या चीज़ है। तो कम से कम उनका स्नातक में 50% अंक हो और वो टीईटी क्वालिफाइड हो। तो यहाँ पर अब बात आती है कि कौन सा टीईटी, तो जब जूनियर, यहाँ पे Junior high school का नाम ही है तो यहाँ पे जूनियर का टीईटी कम से कम सिक्स टू एट वाला मिनिमम आप क्वालिफाइड होने चाहिए, है ना, वन टू फाइव वाले नहीं, क्योंकि जूनियर की बात आई है ना। अब बात करते हैं छूट क्या है। तो छूट जो है एससी, एसटी और ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं उनकी आयु सीमा में कम से कम उनको 5 वर्ष की छूट दी जाएगी आयु में, ठीक है। बाकी मेरिट किस आधार पर होगी, तो दो देखिए मैंने पहले बता दिया, ऐसे तय होगा शिक्षक भर्ती का गुणांक, इसको मैं अभी आपको डिटेल में बताऊंगा, लेकिन याद रखिए दो तरीके से होगी, आपकी लिखित परीक्षा का प्रतिशत होगा, ठीक है, और आपका 60% जो होगा आपको, माफ़ करिएगा, जो लिखित परीक्षा का कुछ आपका प्रतिशत होगा और कुछ आपका एकेडमिक होगा। अब एकेडमिक और लिखित परीक्षा कैसे होगी, देखिए हाई स्कूल से लेकर यानी कक्षा 10वीं, 12वीं, ग्रेजुएशन, ये तीनों में आपके जो गुणांक होंगे उसका 10% ऐड किया जाएगा। यानी कि एग्जांपल लेता हूँ, आपका हाई स्कूल में 70% अंक रहा तो इसका 10% निकालेंगे तो 7 आएगा। ऐसे आपका इंटर में 70% रहा था उसका भी 7, और आपका ग्रेजुएशन में आपका कितना रहा, ग्रेजुएशन में आपको मान लीजिए पचपन प्रतिशत रहा तो उसका पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत। तो ये कुछ एक गुणांक आपको बन गया एकेडमिक का। इसके बाद लिखित परीक्षा में जो आप अंक हासिल करेंगे उसका परसेंटेज आपका लेकर टोटल मेरिट आपकी बनाई जाएगी। तो ये कुछ आधार है आप लोगों के लिए और I hope कि इससे आपको बहुत ढेर सारी जानकारियाँ मिली होंगी। अब बात आती है तैयारी की, कि तैयारी कैसे होगी। तो इसको लेकर हम लोग डिटेल, आप डिमांड जितनी ज़्यादा इस वीडियो के नीचे रहेगी, तैयारी कैसे हो, तैयारी कराया जाए, तो आप मैक्सिमम शेयर जितना करेंगे उतने ही कैंडिडेट यहाँ पे कमेंट करेंगे कि तैयारी शुरू की जाए। तो इस चीज़ को आप लोगों को मैं छोड़ता हूँ कि कितना ज़्यादा आप शेयर करते हैं। बाकी तैयारी अपनी ज़ोरों शोरों से रखें। इन चार हज़ार पदों के अंतर्गत अपने आप को सम्मिलित करना चाहते हैं, अपना एक पद सुनिश्चित करना चाहते हैं, तैयारी बहुत मजबूती से शुरू कर दीजिए। बाकी आने वाले समय में लगातार आपको वीडियोज़ मिलती रहेंगी इसके regarding. So best of luck सभी को और thank you so much.